सिंधिया ने बताया कौन है उनका राजनीतिक गुरु। सिंधिया की सिफारिश पर ही उनके गुरु को मिला टिकट, अब प्रचार भी किया। इंदौर सीट पर बीजेपी उम्मीदवार के लिए वोट मांगने पहुंचे सिंधिया। jyotiraditya scindia को राजनीति की शिक्षा उनके पिता माधवराव सिंधिया से मिली थी। माधवराव सिंधिया ने ज्योतिरादित्य के लिए राजनीति में पूरी जमीन तैयार कर दी थी और इंतजार हो रहा था 2004 के लोकसभा चुनाव का। ये चर्चाएं पूरे ग्वालियर चंबल रीजन में थी कि ज्योतिरादित्य को माधवराव गुना सीट से चुनाव लड़ाएंगे और खुद ग्वालियर शिफ्ट हो जाएंगे, जहां से वो 4 बार चुनाव जीत चुके थे। लेकिन अचानक ही माधवराव हवाई हादसे का शिकार हो गए तो ज्योतिरादित्य को 2002 में उपचुनाव अपने पिता की गुना सीट से लड़ना पड़ा, जहां 2 साल बाद उन्होंने लड़ने की तैयारी कर ली थी। ऐसे में ज्योतिरादित्य को सबसे बड़ी मदद माधवराव सिंधिया के समर्थकों से ही मिली, जिसमें एक नाम इंदौर की सांवेर सीट से चुनाव लड़ रहे तुलसी सिलावट का भी है। सिलावट माधवराव के बेहद करीबियों में गिने जाते थे और बाद में jyotiraditya scindia के साथ ही मजबूती से खड़े रहे। 2020 में जब ज्योतिरादित्य ने बगावत की तो तुलसी भी सिंधिया के साथ बीजेपी में चले गए। सिलावट इस बार भी सांवेर सीट से चुनाव लड़ रहे हैं और पिछले दिनों प्रियंका गांधी जब इंदौर पहुंची तो उन्होंने सिलावट को मिलावट करार दिया था। तो प्रियंका के पहुंचने के कुछ घंटों पर jyotiraditya scindia भी इंदौर पहुंच गए और सांवेर में उन्होंने सिलावट के लिए वोट मांगे। सिंधिया ने इस दौरान कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की 2018 में सरकार बनी थी, लेकिन वो सरकार झूठ, लूट और फूट की सरकार थी। उन्होंने मन से कहा कि उधर आपको धोखा मिलेगा, इधर आपको मौका मिलेगा। सिंधिया ने कहा कि तुलसी सिलावट जैसा जनसेवक मिलना मुश्किल है। मेरे पिताजी के जाने के बाद मेरे साथ दिन रात वे खड़े रहे, वो हमारे टीचर हैं। सिंधिया ने मन से ही तुलसी सिलावट को अपना गुरु बता दिया, साफ कर दिया कि राजनीति में उन्होंने सिलावट से बहुत कुछ सीखा है, लेकिन आज अपने ही गुरु का प्रचार करने के लिए उन्हें सांवेर आना पड़ा है। इस दौरान सिंधिया ने तुलसी सिलावट की तारीफ करते हुए कहा कि मध्य प्रदेश को तुलसी सिलावट जैसे लोगों की जरूरत है। उन्होंने कभी पद या कुर्सी के लिए संघर्ष नहीं किया, बल्कि जनता के हित के लिए संघर्ष करते हैं। कोरोना के दिनों में इंदौर और सांवेर के लिए मदद मांगने के लिए सबसे ज्यादा फोन तुलसी सिलावट ने किया है। कोरोना काल में भाजपा सरकार ने 220 करोड़ कोरोना के टीके संपूर्ण भारत में लगाए और इसके लिए विश्व ने भारत की तारीफ की। विपक्ष को इसमें भी राजनीति नजर आई और उसने लोगों को गुमराह करने का काम किया और पीछे के रास्ते से घुसकर खुद टीका लगवाया। ये लोग बहरूपिया हैं, जनता के साथ खिलवाड़ करते हैं। इस दौरान सिंधिया ने राहुल गांधी से लेकर kamal nath और दिग्विजय सिंह पर भी निशाना साधा। सिंधिया ने कहा कि कांग्रेस ने 2018 में कहा था किसान का कर्जा माफ करेंगे, पर कभी किया ही नहीं। इनकी मोहब्बत की दुकान में केवल नफरत का सामान है। सिंधिया ने kamal nath और दिग्विजय सिंह की जोड़ी पर भी तंज कसा और कहा कि हमारे यहाँ कुर्सी की लड़ाई नहीं, लेकिन वहां कांग्रेस में बड़े भाई और छोटे भाई दोनों की नज़र कुर्सी पर है। उनकी आंखों में कुर्सी की चमक दिखती है और कुर्सी के पास जाकर एक बार आजा आजा कहते हैं। कांग्रेस का किस्सा कुर्सी का है, बीजेपी का किस्सा आपके विकास का है। फिलहाल मध्य प्रदेश में सिंधिया उसी रोल में दिखाई दे रहे हैं जिस रोल में 2018 में वो कांग्रेस के लिए थे।
2018 में सिंधिया कांग्रेस के लिए पूरे प्रदेश में चुनाव प्रचार कर रहे थे, तो इस बार वो बीजेपी के लिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं। सिंधिया की सबसे ज्यादा सभाएं वैसे तो ग्वालियर और चंबल रीजन में ही हो रही हैं। इसके अलावा बुंदेलखंड और मालवा निमाड़ में भी सिंधिया की लगातार रैलियां हो रही हैं और सिंधिया भी रैलियों में कांग्रेस पर निशाना साधने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। Bureau report, the Navdarpan news.